Hello friends, NEET 2014 newtonlawsofmotion and friction के इस क्वेश्चन में हमें कहा गया था एक balloon है जिसका mass m है, वो descending डाउन कर रहा है with an acceleration where a is less than g. How much mass should be removed from it so that it starts moving up with an acceleration a. तो क्वेश्चन में हमें कहा गया है कि balloon है जिसका mass m है वो नीचे आ रहा है acceleration a से, लेकिन क्वेश्चन में कहा गया था कि acceleration a जो है वो लेस देन g है। तो क्वेश्चन में हमसे पूछा है कितना मास हम हटा दें कि ये ऊपर इसी acceleration से जाना शुरू कर दें। तो देखिए इस क्वेश्चन को करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट फंडा ये है कि पहले हम ये समझें कि क्वेश्चन में ये जो हमें दिया गया है इसका क्या मतलब है, where acceleration is less than g. तो क्वेश्चन में ये क्यों नहीं कहा कि balloon जो है वो नीचे acceleration g से आ रहा है, वो फ्री फॉल हो जाता, फ्री फॉल नहीं दिया है। तो ये जो acceleration लेस देन g दिया है इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि क्वेश्चन में Buoyant force हमें कंसिडर करना है। क्वेश्चन में फंडा क्या लगेगा? फंडा ये लगेगा कि Buoyant force अज्यूम करना है अपवर्ड्स डायरेक्शन में, और ये कांस्टेंट force है क्योंकि Buoyant force के बारे में अगर आप जानते हो तो आपको पता होगा इसका लेना देना नहीं है बाकी चीज़ों से जो क्वेश्चन में बदल रही हैं, इसका लेना देना आपके एटमॉस्फेयर की डेंसिटी से है और आपके वॉल्यूम सबमर्ज से है जो वॉल्यूम ऑफ balloon है। तो यहाँ पर आप अगर Buoyant force कंसिडर करते हैं क्वेश्चन में तो ही आप क्वेश्चन में प्रोसीड कर पाएंगे। अगर आपको ये बात समझ में आ गई कि फंडा क्या लगना है तो आप क्वेश्चन बना सकते हैं। तो ये मेरे हिसाब से इस क्वेश्चन को करने के लिए सबसे इंपॉर्टेंट हिंट था, जिसके बाद आपको क्वेश्चन में आगे बढ़ सकते हैं, बढ़ना चाहिए। तो आपको अगर ये वीडियो पसंद आया हो तो please like, share and subscribe my channel, और प्लीज़ BELL icon को दबाना ना भूलें ताकि आपको अगले अपलोड के बारे में, अगले हिंट वीडियो के बारे में, सोल्यूशन वीडियो के बारे में टाइमली नोटिफाई हो सके। इसके अलावा आप बाकी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन मेरे डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं।